नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कर्क राशि वालों का दिसंबर 2020 का समय कैसा बीतेगा। आने वाले समय के दौरान आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके दिसंबर 2020 का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, दिसंबर 2020 के दौरान आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को शुरू करने से पहले आपको जिस फील्ड में जाना है, जो भी काम शुरू करना है, उस काम के बारे में आपको सारी बातें पता करनी होगी। सारी बातें पता करने के बाद ही आप नए काम की शुरुआत करें, क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप बिना किसी जानकारी के नए काम की शुरुआत करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके कामकाज में, आपके कार्य क्षेत्र में आपका समय आपका साथ नहीं देगा। मित्रों, आप में से जो भी दर्शक, जो भी जातक नशापान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों तो आने वाले समय के दौरान इन चीज़ों को आपको छोड़ना होगा, इन चीज़ों को आपको त्यागना होगा, क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ नहीं देगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नौकरी करते हों, जॉब करते हों, तो आने वाले समय के दौरान आपके नौकरी में, आपके कार्य क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी और एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना होगा। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके नौकरी के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या हो, तो आने वाले समय के दौरान उस परेशानी का अंत आपको खुद से करना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके प्रेम संबंध में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको नियमित रूप से स्नान ध्यान करने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को अगर आप आजमाते हैं, तो आने वाले समय के दौरान आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। तो यही था आपके दिसंबर 2020 का राशिफल। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर हर जगह शेयर कर दें, ताकि आपके संपर्क में बाकी जो भी लोग हों वो इस वीडियो को देखें और अपने समय को बेहतर और शानदार बना सकें। धन्यवाद।